लोकसभा चुनाव 2024 का सियासी रण और सियासी टिक्कियां तली जा रही हैं सभी पार्टियों द्वारा। वो वक्त आ गया है जब चुनाव की जो पूरी प्रक्रिया है तैयार है और अब मतदान होने वाला है। पहले चरण का है मतदान और हम हैं मौजूद पीलीभीत में। देखिए बड़ी ठंडी बयार बह रही है, लेकिन सियासी बयार किस तरफ बहेगी ये जानने की कोशिश करेंगे और इससे बेहतर कोई जगह नहीं हो सकती थी, क्योंकि चुनाव मतदान के एक दिन पहले शाम को पूरी सियासी चर्चा चाट की दुकान पर हो रही है। और यहाँ पे आप देखिए कि पीलीभीत के नागरिक आए हुए हैं, चाट जो पसंद करते हैं वो आए हुए हैं। और जाहिर तौर पे जो चर्चा पहले, अच्छा चलिए चर्चा की शुरुआत कुछ खा के हो जाए और इससे मिजाज भी जनता का पता चल जाएगा। तो ये देखिए बहुत बढ़िया गोलगप्पे, जूम इन जाइए प्रदीप भाई। बेहतरीन पीलीभीत की चाट मशहूर,
चिम्मन चाट है ये। यहाँ पर शाम को आप आएंगे तो बहुत भीड़ होगी। आज चुनाव के चक्कर में थोड़ा बंद है तो थोड़ा कम भीड़ है, वरना यहाँ पर सबसे ज्यादा भीड़ होती है।
सबसे ज्यादा भीड़ होती है। सौरभ पांडे हमारे यहाँ पे संवाददाता है, तो उनसे भी जानेंगे पल्स, जनता की नब्ज। पर यहाँ पे तमाम लोग खड़े हुए हैं और चाट का ऑर्डर भी दिया हुआ है। भाई साहब आपने ये बताइए कि आप सब लोग दमदार तरीके से वोट डालेंगे कि नहीं? पार्टी मत बताइएगा।
विकास के नाम पर वोट देंगे, विकास के नाम पर।
हाँ, पार्टी मत बताइएगा क्योंकि प्रचार रुक गया है। तो जनता के मन में क्या है, मतलब विकास का मुद्दा है, कौन सा मुद्दा हावी है?
विकास का मुद्दा ही मेन है।
विकास का मुद्दा मेन है।
जी जी जी।
और इस बार ये भी चर्चा हो रही है कि वरुण गांधी जो है वो जो है उम्मीदवार नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है।
आप लोग मुद्दों पर ज्यादा देख रहे हैं,
देश के विकास के नाम पर।
देश का विकास के नाम पे। आइए और लोगों से बात करते हैं। यहाँ बहुत सारे यंगस्टर्स हैं जो खड़े हुए हैं। और क्या बन रहा है यहाँ पे भैया?
गोलगप्पे
तो आज भीड़ ज्यादा है कि इतनी भीड़ रहती है आपके वहाँ?
इतनी रहती है।
इतनी ही रहती है।
हाँ, और क्या।
आज कम है मैडम, क्योंकि कल तो मतदान भी है और छुट्टी भी है, तो आप वोट डालेंगे कि नहीं डालेंगे?
मैं वोट डाल चुकी हूँ, मेरी एक्चुअली ड्यूटी लगी हुई है और रिजर्व में, तो मैं यहाँ आ गई हूँ, मैं फिर जा रही हूँ वहीं तहसील।
अच्छा देखिए, दिखा दीजिए। देखिए ये भी होता है जो सरकारी कर्मचारी अपनी ऑफिशियल ड्यूटी पर होते हैं। देखिए इनका बैग पीछे टांगी हुई है, बोतल भी है, पूरी तैयारी। आज नाइट ड्यूटी है आपकी?
नहीं, अभी 9 बजे तक रुकना है, फिर सुबह 5 बजे पहुंच जाना है वहाँ पर।
सुबह से मतदान केंद्र में रहेंगे।
हम तहसील पे रिजर्व में रहेंगे, वहाँ से अगर किसी टीम का कोई बीमार पड़ता है तो हमें वहाँ तहसील से वहाँ भेजा जाएगा उस बूथ पे, अगर कोई बीमार पड़ता है तो।
हाँ, अच्छा, बीमार पड़ता है तो। और यहाँ पे देखिए सर, आपको क्या लगता है पीलीभीत के क्या मुद्दे हैं?
और ये देखिए गर्मा गर्म जो चाट है और गोलगप्पे है वो खा के। पीलीभीत का मुद्दा क्या है, पार्टी मत बताइएगा।
पीलीभीत का मुद्दा मेन है कि यहाँ के रोडें जो बढ़िया हो जाएं और थोड़े स्कूल कॉलेजेस और अस्पताल वगैरह ज्यादा खुलने चाहिए ताकि देश का विकास होए।
अच्छा मैम, आप क्या कह रहे हैं?
मैम सबसे ज़्यादा कनेक्टिविटी का, यहाँ ट्रेन की कनेक्टिविटी और कहीं से दूर से मतलब ट्रेन जो है दूर के लिए यहाँ से बहुत ही ज़्यादा कम ट्रेन है, जैसे वीक में एक बार है दिल्ली वगैरह के लिए, लखनऊ वगैरह के लिए, हरिद्वार वगैरह के लिए। जबकि इतना अच्छा शहर है, इतना डेवलप हो रहा है धीरे धीरे, तो हमें बाहर से भी कनेक्टिविटी मिलनी चाहिए।
और भी बाकी चाट जाती रही है, कनेक्टिविटी की चर्चा हम कर रहे हैं, अलग अलग तरीके की चाट आती रहनी चाहिए। तो ये देखिए यहाँ पे रेल लाइन नहीं है कि?
दिल्ली नहीं, रेलवे लाइन है, लेकिन जो दिल्ली के लिए यहाँ से ट्रेन जाती है वो यहाँ से 12:35 पे जाती है।
हाँ,
तो अधिकतर जो व्यापारी वर्ग जाता है वहाँ पे तो वो लोग रात में पहुँचते हैं, तो रुकना पड़ता है उन्हें।
तो फिर रुकना पड़ता है।
इससे बढ़िया यहाँ तो यहाँ मतलब यहाँ से रात में अगर ट्रेन हो जाए और सीधे सवेरे पहुंचे, सवेरे व्यापारी अपना वहाँ से सामान खरीदे और शाम को वापस अपने घर पे वापस आ जाए। इस मारे कहना कि और मतलब एक दो ट्रेनें और ज्यादा चलानी चाहिए और लंबी दूरी की भी चलानी चाहिए ट्रेनें।
अच्छा, ट्रेनें और चलानी चाहिए और महिला शक्ति इस चुनाव में अपना दमखम दिखा रही है। तो तमाम जो महिलाएं हैं, ये बच्चे सारे क्यों भागे जा रहे हैं भाई? बच्चों को तो कॉन्फिडेंस होना चाहिए। अच्छा, वोट डालेंगे कि नहीं मैडम?
हाँ, वोट डालेंगे, बिल्कुल डालेंगे।
वोट डालेंगे ना? हाँ। जनता को खूब बढ़ चढ़ के अपील तो कर दीजिए, क्योंकि सब लोग वोट डालेंगे, कल पीलीभीत में वोट है, तो जनता को बढ़ चढ़ के वोट करना चाहिए ना।
हाँ, बिल्कुल करना चाहिए, ये हमारा अधिकार है।
हाँ, अधिकार है। हाँ, क्योंकि प्रचार रुक गया, हम पूछ नहीं सकते कौन सी पार्टी, पर युवाओं के लिए क्या मुद्दा है,
मैं आपकी बात नहीं समझ।
इश्यूज क्या है, आपको क्या लगता है कि क्या जेन्युइन इश्यूज है जो आपको आपकी मांगे हैं?
मांगे तो काफी है, पहले तो एजुकेशन पे ध्यान देना चाहिए, नौकरी नहीं मिल रही है लोगों को, उन पे ध्यान देना चाहिए। किसी सेक्टर में कोई नौकरी नहीं मिल पा रही है किसी को,
अच्छा, नौकरी नहीं मिल पा रही है, एम्प्लॉयमेंट आपको लगता है बेरोजगारी मुद्दा है,
जो इतना ऊपर से जो भी, और ऊपर से जो क्या कहते हैं कोई भी पेपर करवाते हैं वो लीक करवा देते हैं। मेन बात तो यही है, बच्चा इतनी मेहनत करता है, वहां पे वो पेपर लीक कर देते हैं।
पेपर लीक, बेरोजगारी। क्या नाम है आपका? आकांक्षा। यहीं पे रहती हैं पीलीभीत में आप? तो आप मदर हैं? देखिए माँ और बेटी की जोड़ी है और यहाँ पे चाट भी खाया जा रहा है, खाना भी। तो बेरोजगारी एक मुद्दा है, महिलाओं के लिए क्या मुद्दा है मुख्य तौर पे?
महिलाओं के लिए किचन जो है बहुत ही महंगा हो गया है, उसको एडजस्ट करना बहुत मुश्किल हो गया है, घर चलाना।
मतलब आपको लगता है बजट जो है वो बहुत पार हो गया?
जी हाँ।
अच्छा, जब वोट डालना होता है, क्योंकि कल एक लोकतंत्र का बड़ा जश्न है, तो वोट डालना होता है, तो आप लोग कैसे मैनेज करते हैं कि सुबह ही चले जाएंगे या क्या करें?
नहीं, वैसे वोटिंग तो सुबह ही सही रहती है, मौसम भी सही होता है, फिर दिन में थोड़ा भीड़ भाड़ भी हो जाती है, गर्मी हो जाती है, तो वोटिंग सुबह सही रहती है।
और देखिए इसके साथ ही हमारी एक और चाट सौरभ ले आए हैं। सौरभ, जब हम चाट खाएं तो आप बताइए जनता को भी और देश को भी कि पीलीभीत क्यों अलग है। वीवीआईपी सीट है, वरुण गांधी इस बारी नदारद है, वो नहीं है कैंडिडेट, जितिन प्रसाद है। फोकस और लाइमलाइट में फिर भी पीलीभीत, प्रधानमंत्री से लेकर अखिलेश यादव तक।
जी हाँ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। यहाँ पर नरेंद्र मोदी आ चुके हैं, पहली बार यहाँ पर आए हैं। इससे पहले जो पीएम थे मनमोहन सिंह यहाँ पर आए थे, तो 10 साल के बाद जो पीएम आए हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए हैं। योगी आदित्यनाथ 3-3 बार आ चुके हैं। उत्तराखंड के जो सीएम है धामी जी वो आ चुके हैं। तो लाइमलाइट में इसलिए कि कहीं ना कहीं चर्चा वरुण गांधी की रहती है। 30-35 साल से गांधी परिवार का यहाँ पर राज रहा है, आज वो नहीं है, तो कहीं ना कहीं मीडिया भी उनको मिस कर रही है, पब्लिक भी मिस कर रही है, प्रशासन भी मिस कर रहा है। क्योंकि जब वो यहाँ पर होते थे तो पूरी देश की मीडिया यहाँ पर रहती थी, लेकिन आज वो नहीं है। तो वो कहीं ना कहीं जो गांव में मीटिंग एक साथ 30-30 मीटिंग करते थे, एक दिन में 30-20 मीटिंग होती थी, और आज के जो यहाँ के लोग 4 या 5 मीटिंग करते हैं।
एक दिन में।
तो उनका एक अलग कैंपेन थी, अलग तरीके से कैंपेन करते थे, और इस समय जो कैंपेन हो रही है अलग तरीके से हो रही है। फिलहाल चर्चा वरुण गांधी की है, और इसके साथ साथ अगर बात पीलीभीत की करें तो जल जंगल जमीन के लिए पीलीभीत जाना जाता है। प्रकृति के रूप में बहुत खूबसूरत है, नदियां यहाँ पर भरपूर है, जंगल भरपूर है, और टाइगर का आतंक भी खूब है। बांसुरी की सुरीली आवाज भी यहाँ सुनाई देगी आपको। आपको बता दें कि अभी जो 22 तारीख को अयोध्या में सबसे लंबी जो दुनिया की बांसुरी थी वो यहाँ से अयोध्या भेजी गई थी, तो 21 फुट की बांसुरी।
भेजी गई। अच्छा देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग इन्होंने बताया, सौरभ बता रहे हैं, और इस बीच हम जल्दी जल्दी दही बड़े भी खा रहे थे और आधा पत्तल जो है खत्म कर दिया। आपने ये बोला कि जो उतना लाइमलाइट और हाईलाइटेड रहता था पीलीभीत उतना नहीं है, पर उसके बावजूद भी लाइमलाइट कम हो पर वरुण गांधी फैक्टर आपको लगता है उतना हावी नहीं है,
जी हाँ, बिल्कुल उतना हावी नहीं, क्योंकि उन्होंने कोई स्टेप नहीं उठाया। वो यहाँ से चुनाव नहीं लड़े, उसके बाद एक लेटर जारी किया, फिर वो शांत हो गए। उम्मीद थी कुछ वो बोलेंगे, कुछ वो करेंगे, तो वो जब पब्लिक वो कुछ करते तो साथ पब्लिक कुछ रिएक्ट करती है। वो कुछ हुआ नहीं तो पब्लिक ये मान रही है कि अभी कहीं ना कहीं वो सांसद हैं और भारतीय जनता पार्टी में लगातार मेनका गांधी aaj tak के माध्यम पे कई बार उनका बाइट भी आया है, वो लगातार ये कह रहे हैं कि पीलीभीत से हमारा नाता है, जब वरुण गांधी पीलीभीत में नहीं है तो पीलीभीत की जनता रोई है। तो नहीं, ऐसा इमोशनल तो भाई 35, 30, 35 साल से आदमी जुड़ेगा तो थोड़ा बहुत इमोशनल होगा, लेकिन पॉलिटिकल रूप में कोई नुकसान अगर होगा भारतीय जनता पार्टी को तो ऐसा नजर नहीं आता है।
पर ऐसा आपको लग नहीं रहा कि माहौल सतह पे नहीं आ रहा। इस बीच में हम आपको दिखा रहे हैं कि यहाँ पे पीलीभीत में एक सादगी मुझे नजर आई। जैसे लोगों ने बोला कि पीएम आए, उनके लिए ये बड़ी बात थी। यहाँ पे लोग ज्यादा सीधे और सरल हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड है। मुझे लगता है कि यूपी के बाकी इलाकों से यहाँ पे उतना घोर पॉलिटिकल नहीं है।
हाँ, ये जहाँ पे हम लोग खड़े हैं इसके जस्ट पीछे ही पीएम आए थे। ये दीवार है, इसके पीछे पीएम आए थे। और पॉलिटिकल रूप में इतना पेचीदा नहीं रहा है। क्यों नहीं रहा है? क्योंकि 30-35 साल से गांधी परिवार का राज रहा है, तो इसलिए कुछ लोकसभा के हिसाब से यहाँ वो एक टीम नहीं खड़ी हो पाई जो लोकसभा में खड़ी होनी चाहिए थी। विधानसभा में तो यहाँ थोड़ा सा रहता है, लेकिन लोकसभा में ऐसा नहीं रहता कि स्मूथली चुनाव होता है। और जैसा कि आप 2 घंटे हो गए आए हुए, तो आपको ऐसा नजर नहीं आया होगा कि बहुत तामझाम दिख रहा हो, बहुत।
बहुत तामझाम हो, टेंशन हो, तनाव हो, उस तरह का नहीं है पीलीभीत में। और देखिए ये युवा बड़े गौर से सुन रहे थे। अरे हम दिल्ली से आ गए, you can't evade a camera on a very important day. Elections चल रहे हैं और युवाओं की बात हर नेता कर रहा है। मैं पार्टी नहीं पूछूंगी क्योंकि कैंपेन रुक गया है, तो we can't talk about the party. पर युवा कर क्या रहा है? Good question.
बात हो रही है युवा के लिए, युवा के लिए कर क्या रही है सरकार?
युवा रैप कर रहा है। अच्छा, युवा के लिए सरकार क्या कर रही है?
हाँ, कौन सी एजुकेशन में सुधार आ गया, कौन सी स्कूलिंग में सुधार आ गया, इस
तो आपको,
कौन सी एजुकेशन आगे
मिला गया? एजुकेशन सस्ती हो गई, गरीब बच्चों को क्या मिल गया एजुकेशन के नाम पे? सब प्लेयर हैं, हम दोनों प्लेयर हैं, स्पोर्ट्स के नाम पे क्या फैसिलिटीज मिल रही है हमें सरकार की तरफ से?
खेलने में कोई फैसिलिटी नहीं मिल रही है, स्कूल की तरफ से भी कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है।
अच्छा, आप लोग क्या स्पोर्ट खेलते हैं?
मैं क्रिकेट खेलता हूँ, ये क्रिकेट खेलता है।
ये क्रिकेट खेलता है, मैं कबड्डी का प्लेयर हूँ।
यस,
मैं कबड्डी का प्लेयर हूँ।
तो देखिए यहाँ पे दो स्पोर्ट्स प्लेयर्स हैं, यंग प्लेयर्स हैं, और उनका ये कहना है कि हमारे लिए कोई सपोर्ट नहीं है, बल्कि स्पोर्ट्स की इतनी बात होती है देश में, तो उनको आपको लगता है कि जब आप वोट डाल सकते हैं, नहीं डाल सकते, और आपको लगता है कि ये एक बड़ा मुद्दा होना चाहिए कि हम युवा, देश के युवा को आप क्या दे रहे हैं?
अभी नहीं डाल सकते, अभी एलिजिबल।
मैं वोट डाल सकती हूँ actually, but yeah, I am the first time voter.
first time voter हैं आप?
I turned 18.
क्या नाम है आपका?
My name is Dania.
तो देखिए दानिया है और अपने दोस्तों के साथ खड़ी है और ये सुन रही है कि वो लोग क्या कह रहे हैं। दानिया उधर देखिए, फर्स्ट टाइम वोटर है, तो दानिया इश्यूज आपके लिए क्या फैक्टर्स रहेंगे? कोई राशन के लिए जाता है, कोई बेनिफिशरीज में होता है, कोई अलग अलग इश्यूज होते हैं, कास्ट होता है, रिलीजन होता है,
Yeah, the main thing is nowadays is religion nowadays, क्योंकि nobody is literally focusing on religions and this. मैं ये नहीं कह रही हूँ पर्टिकुलर रिलीजन के लिए, हर कोई अलग रिलीजन के लिए ग्रजेस रखा हुआ है एंड मुझे नहीं लगता गवर्नमेंट उसके लिए देख रही है कुछ और इश्यूज को देखती है government, but at the same time मान लिया मणिपुर में जो हो रहा था और हर जगह पर कुछ ना कुछ, लद्दाख में जो हो रहा है, गवर्नमेंट उस पर क्यों नहीं फोकस कर रही है?
तो आप लोग ये मुद्दे सोच के जाएंगे?
जी ज़रूर जाएंगे, हमको यही, हमारे लिए तो अभी इतना कुछ नया नहीं है, तो हमें यही देखना होगा बस।
तो देखिए युवा देश को लीड कर रहे हैं, जेन्युइन इनकी जो प्रॉब्लम्स हैं उसको लेके ये बात कर रहे हैं। आप क्या बोलना चाहेंगे? आप भी फर्स्ट टाइम वोटर हैं?
नहीं।
अभी तक पहुंची नहीं है लक्ष्मण रेखा या जो एज लिमिट है, लाइन है, उस पर पहुंची नहीं है। पर क्या आपको क्या लगता है नेता कैसा होना चाहिए, without naming any political party?
नेता अच्छा होना चाहिए, अपने मतलब देश के बारे में सोचना चाहिए उनको, जो ज्यादातर नहीं सोचते क्योंकि पॉलिटिक्स में आ जाते हैं, आ जाता है, तो ज्यादा सोचते नहीं है कि क्या चाहिए देश को, क्या चाहिए वो नहीं सोचते हैं, खुद को क्या चाहिए वो सोचते हैं।
नेता खुद के बारे में ज्यादा सोचते हैं और एक बारी जब चुनाव हो जाता है तो वापस आते हैं।
एग्जैक्टली आता है, वैसे नहीं आता है, बट जब इलेक्शन के टाइम होता है तो सब आता है।
जो बोलते हैं इलेक्शन के टाइम पर वो कभी एग्जीक्यूट नहीं होता है।
टाइम में जो कभी नहीं होता ही नहीं है वो कभी।
मेरी कॉलोनी में इस टाइम बिजली की तारें लग रही हैं।
एक हफ्ता हो गया तारे की रिपेयर नहीं हो रही।
2 साल पहले बिल पास हुआ था इनका, इलेक्शन के टाइम पे लग रही हैं। रोज तारें लगती हैं, पूरा पूरा दिन लाइट नहीं आती, फिर कहते फैसिलिटी दे रहे हैं।
एक हफ्ते से एक ही गली में चल रहा है, एक गली में अभी आगे नहीं बढ़े।
आज पूरे दिन लाइट नहीं आया
पूरे दिन नहीं आई है, पूरे दिन लाइट नहीं आई है।
पिछले 3 दिन से ये हाल है
पूरा अभी एलपीजी का काम भी चल रहा है, वो भी खुदा हुआ, अभी आधा ही चालू हुआ है।
और 2 साल से बिल पास है इन तारों का कि यहाँ पे नई तारें लगेंगी, नई फैसिलिटी आएगी, प्रॉपर बिजली का सुधार होगा।
रोड के ऊपर कोई मेंटेनेंस नहीं है, टूट गया है तो वो टूट ही गई है, उसमें वो गैस लाइन पाइपलाइंस के बाद वो रोड्स कभी बनी नहीं है, ये चौराहे सज गए हैं सिर्फ बस।
अगर टूट गया है तो वो टूट ही गई है और वो बनेगी। कच्चा सा बना दिया जो फिर से टूट जाता है।
तो रोड के बारे में भी बोल रहे हैं, बिजली के बारे में, ये जो मूलभूत सुविधाएं हैं उसको लेके यहाँ के पीलीभीत के युवा कह रहे हैं कि वो हमारे लिए एक इशू है। ये दोनों स्पोर्ट्स पर्सन है, क्या नाम है आपका?
ब्रह्मदीप सिंह।
ब्रह्मदीप सिंह, और आपका?
जायसवाल।
अना जायसवाल। अगर सियासतदान ये रिपोर्ट देख रहे हैं तो ये दोनों यंग फायर ब्रांड प्लेयर्स हैं जो कुछ करना चाहते हैं जिंदगी में और इनको सपोर्ट की जरूरत है, जिस पर नेताओं का फोकस होना चाहिए, हाईलाइट होना चाहिए। पर वोट सबको डालना चाहिए, आपको लगता है बढ़ चढ़ के डालना चाहिए?
सभी को डालना चाहिए, that's really necessary कि सबकी राय आगे आएगी।
वोटिंग राइट है, जो आपका हक है वो तो आपको अपना लेना चाहिए ना। वोट करना तो जरूरी चीज है। वो आपके पास वोट है, आपको अगर कोई सरकार नहीं पसंद आ रही है, आप कुछ नहीं चाह रहे, वोट नहीं डालोगे तो उसका यूज भी क्या ही है।
अच्छा, कुछ अपील करना चाहेंगे आप? पूरी देश की जनता आपको देख रही होगी, आप लोग अपील करना चाहेंगे तानिया बाद में? ये
जाति धर्म को हटके कुछ डेवलपमेंट, जाति धर्म से हटके कुछ डेवलपमेंट सोच के, तरक्की सोच के वोट डाला जाए।
एग्जैक्टली, रिलीजन और ये सब
एग्जैक्टली, रिलीजन को साइड में रख के देश के बारे में सोचिए।
कि हमारे गुरुद्वारे, किसी का मंदिर, किसी का मस्जिद, हमें ये सब लड़के कुछ नहीं देने के लिए।
हमें ये नहीं चाहिए, हमें चाहिए कि इक्वालिटी हो इस देश में और बहुत कुछ। जैसे हमारे नेता वगैरह सब कहते हैं कि बहुत डेमोक्रेसी है हमारी कंट्री में, बट it isn't, क्योंकि है ही नहीं। कहाँ है? कभी मुस्लिम में झगड़ा हो रहा है, कभी इन लोगों में झगड़ा, सब रिलीजन्स में झगड़ा हो रहा है।
उसको स्टॉप हो, ये बंद होना चाहिए।
बंद होना, उसको बिल्कुल बंद होना चाहिए, बंद होना चाहिए, तभी इक्वालिटी आएगी कंट्री में।
देखिए, इतना बड़ा संदेश यहाँ से, कुछ गा के कहना चाहेंगे आप देश के नाम पे, देश के लिए, एनी पेट्रियट?
देश ने हमें इतना बनाया नहीं कि हम गा सके, देश ने हमें इतना प्यार नहीं दिया है कि हम गा सके।
जैसे एक थिंग है, भारत माता की जय, भारत माता की जय, हमारी माता है, सब एक है बस।
जय।
भारत माता की जय। और देखिए कभी कितनी गहराई से युवाओं ने और सादगी से अपनी बात रखी है। अक्सर हम लोग जो की इश्यूज होते हैं उस पे लोगों का ध्यान नहीं आता। आइए और लोगों से बात करेंगे। यहाँ पे बहुत सारी भीड़ आ गई है और उसके साथ साथ हमने जो सियासी चार्ट पर चर्चा हो रही है। उसके साथ साथ हमने भी काफी चाट खाई है। और देखिए यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, उनसे पूछते हैं, आप लोग वोट डालने जाएंगे? भैया कल पीलीभीत वोट डाल रहा है, आप लोग वोट डालेंगे? पार्टी का नाम नहीं लीजिएगा क्योंकि प्रचार रुक गया है, पर वोट डालेंगे आप लोग?
जी कोशिश करेंगे कि पहुंचे। वैसे वोट डालने की जरूरत है नहीं,
क्यों भैया वोट डालने की क्यों नहीं जरूरत है?
जो हम चाहते हैं वैसा हो जाएगा अपने आप ही।
अच्छा, तो आपको नहीं लगता कि बूथ तक जाना है?
जी
आपको जरूरत नहीं है?
बूथ तक पहुंचते हैं हर बार, लेकिन हाँ काम ज्यादा है, ठीक है, किसान है हम तो हमारे पास काम ज्यादा है, वोट से ज्यादा इम्पोर्टेंट है रोटी खाना।
अच्छा,
ये
तो खेत वेत में काम चल रहा है, अभी काफी पीक सीजन भी है आप लोग।
बहुत बहुत बिजी है, लाइट नहीं आ रही, पहले तो लाइट का इशू है, ठीक है, किसान पानी नहीं लगा पा रहा है किसी चीज को, और तेल तो आपको पता ही है, ये सब दिक्कतें।
तो देखिए देश की जनता, पीलीभीत की जनता, पहले युवाओं ने बोला कि स्पोर्ट्स से लेके बाकी एजुकेशन की फैसिलिटीज कम है यहाँ पे, बाकी जो किसान है वो बोल रहे हैं कि हम कोशिश करेंगे जाने के, हम जाने की वोट डालने के लिए, पर खेती में अलग समस्याएं हैं जिसको लेके यहाँ पीलीभीत की जनता काफी जागरूक नजर आ रही है। आप लोग मैम सब लोग वोट डालने जाएंगे? वोट
जाएंगे, ये हमारा अधिकार भी है वोट डालना है, बिल्कुल हम जाएंगे, definitely we will go.
Family है आप लोग, तो mother and daughter duo appeal करेंगे देश के लोगों को कि वोट डालने जाएं, पार्टी की बात नहीं करेंगे, पर वोट के लिए प्लीज अपील कीजिए।
हाँ, she is my mother. हाँ, बस ये सबसे अधिकार रहेगी भाई, वोट डालने जरूर जाएं, ज्यादा समय नहीं लगता है, थोड़ी देर जाएं, बट ये आप लोग का भी अधिकार है, इसी से हम अपनी सरकार बना सकते हैं। प्लीज आप सब लोग जाइए।
ओके मैम, मैंने वोट डाल हमारा अधिकार है, इसलिए सब वोट डालने जरूर जाइएगा।
आप भी जाएंगे सर वोट डालने?
वोट डालने का अधिकार है, सबको वोट डालना चाहिए, एक मजबूत सरकार बननी चाहिए।
तो यहाँ पे देखिए वोट की अपील करते हुए तमाम लोग हैं। और अगर आप देखिए तो पीलीभीत में शाम के वक्त जिस तरह का एक क्रॉस सेक्शन क्राउड का है, पीलीभीत में अपने मुद्दे हैं, लगभग 18.5 लाख वोटर हैं। पहले 1989 से मेनका गांधी ने यहाँ पे चुनाव लड़ना शुरू किया, वो 6 बार सांसद रही, उसके बाद वरुण गांधी आए और एक लंबे दशक, तीन दशक तक वरुण गांधी और सोनिया गांधी के बीच इस सीट पर अदला बदली होती रही। लेकिन युवा जो यहाँ पे हैं और किसान हैं, उनकी अपनी अपनी समस्या। मुझे लगता है कि पीलीभीत में मुद्दे ज्यादा हावी होने वाले हैं। आइए इनसे भी पूछते हैं, आप लोग वोट डालने जाएंगे? पार्टी का नाम नहीं लीजिएगा क्योंकि अब प्रचार बंद हो गया है, पर अक्सर देखा जाता है कि गर्मी भी है और सबसे बड़ी बात यह है कि पहला चरण है, तो संदेश पीलीभीत से जाना चाहिए कि दमदार तरीके से लोगों ने वोट किया, जनता ने।
जी, जनता का मेरा मानना तो ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मतदान करना चाहिए। और रही बात चुनाव की कि मतलब किस मतलब प्रत्याशी को वोट देना चाहिए, ये तो हम नहीं कह सकते, लेकिन हाँ, हमारा प्रयास ये रहा कि एक ऐसा प्रत्याशी को चुनना चाहिए जो बाकी पीलीभीत का विकास कर सके और अपना विजन को क्लियर कर सके, उनका मेन उद्देश्य क्या है पीलीभीत से। जी।
और भाई साहब, आप तो सारे गोलगप्पे लगता है पैक करा लिए हैं।
ये पीलीभीत की शान है चमन चाट भंडार।
जी, मैं ये कह रही थी कि क्योंकि अब प्रचार बंद हो गया है, पार्टी का नाम नहीं ले सकते, पर वोट की अपील करेंगे आप जनता से?
हाँ, वोट की अपील, हमें मोदी चाहिए।
पार्टी का आप नाम नहीं ले सकते हैं भाई साहब, क्योंकि प्रचार रुक गया है ना, तो इसलिए मैं कह रही हूँ कि वोट के लिए क्या अपील
वोट सबको करने चाहिए। सुबह 7 बजे मतदान चालू हो जाएगा, सबसे पहले वोटिंग करनी चाहिए आदमी को बस।
जी। तो यहाँ पे देखिए तमाम जो जनता है निकली है, उनको पता है कि एक बड़ा दिन है और पहले चरण का चुनाव है। जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है, इसमें मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, बिजनौर और पीलीभीत समेत तमाम जिले हैं जो जहाँ पे वोटिंग होगी। और जाहिर तौर पे इससे जो है देश में सियासी हवा किस तरह बह रही है इसका भी पता चलेगा। कैमरा पर्सन प्रदीप के साथ मौसमी सिंह, पीलीभीत, aaj tak.